Hello friends, welcome to our YouTube channel Asan Raah 4 You.
ओम गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे संकट तिलचौथ व्रत 2023 व्रत की सही तिथि, पूजा का शुभ मुहूर्त, चंद्रोदय का समय और साथ ही जानेंगे इसकी संपूर्ण व्रत कथा के बारे में। इसलिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। साल के प्रत्येक माह कृष्ण और शुक्ल पक्ष में चतुर्थी तिथि आती है, लेकिन अगर हम बात करें माघ माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी की, तो यह साल में आने वाली सभी चतुर्थी तिथियों में सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है। इसे संकट चौथ, माही चौथ, तिल चौथ या वक्रतुंडी चौथ आदि नामों से भी जाना जाता है। शास्त्रों के अनुसार श्री विघ्नहर्ता की पूजा अर्चना और व्रत करने से व्यक्ति के समस्त संकट दूर होते हैं। इस तिथि को महिलाओं द्वारा अपने घर के सदस्यों और खासकर संतान की लंबी आयु व उनकी सफलता की कामना के साथ निर्जल उपवास किया जाता है और रात्रि को चंद्र उदय होने के पश्चात चंद्रमा को अर्घ देकर ही व्रत संपन्न किया जाता है। आइए अब बात कर लेते हैं संकट चौथ व्रत 2023 शुभ तिथि के बारे में। दोस्तों, संकट चौथ व्रत 2023 10 जनवरी मंगलवार को होगी। चतुर्थी तिथि प्रारंभ होगी 10 जनवरी दोपहर बारह बजकर नौ मिनट से। चतुर्थी तिथि समाप्त होगी 11 जनवरी दोपहर दो बजकर इकतीस मिनट पर। संकट चौथ के दिन चंद्रोदय का समय होगा रात्रि आठ बजकर इकतालीस मिनट। पारण 11 जनवरी रात आठ बजकर इकतालीस मिनट पर चंद्रमा की पूजा के बाद होगा। आइए बात करते हैं संकट चौथ पूजा विधि के बारे में। श्री गणेश मंगल मूर्ति हैं, इनके पूजन व दर्शन का विशेष महत्व है। संकट चौथ के दिन भगवान गणेश जी और माता पार्वती की विधिवत पूजा अर्चना करनी चाहिए। इस दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान ध्यान के बाद तारों की छाव में ही व्रत प्रारंभ करते हुए निर्जल व्रत का संकल्प लें। व्रतधारी को पूजा की तैयारी के लिए गुड़, तिल, गन्ने का उपयोग करना चाहिए। इस व्रत में यह सामग्री विशेष होती है। सर्वप्रथम पूजा स्थल पर मिट्टी से गणेश जी की प्रतिमा बनाकर एक साफ चौकी पर आसन लगाकर स्थापित करें। अब एक कलश में सुपारी सिक्का डालकर कलश की स्थापना करें। प्रतिमा स्थापित करने के बाद विधिपूर्वक भगवान गणेश जी व पूरे शिव परिवार का पूजन करें। पूजा में गणेश जी को तिलक कर धूप दीप जलाकर दुर्वा अर्पित करें और भोग स्वरूप तिल के बने लड्डू व गुड़ अर्पित करें। और अब गणेश जी के मंत्र ओम गंग गणपते नमः का जाप कर कथा आरती व चालीसा का पाठ करें। संकट चौथ चंद्रोदय पूजन। संकट चौथ के दिन चंद्र पूजन का खास महत्व है। चतुर्थी के दिन शाम चंद्रोदय के समय व्रतधारी को चंद्र पूजन की तैयारी करनी चाहिए। मान्यता है कि चतुर्थी के चांद को सीधे न देखते हुए जल की छांव में ही इसके दर्शन करने चाहिए या फिर नीचे देखते हुए चंद्रमा को जल का अर्घ देना चाहिए। चंद्रमा को अर्घ देने के बाद धूप दीप कर तिल व गुड़ भगवान चंद्रदेव को अर्पित कर उनका आशीर्वाद लेना चाहिए। माघी संकट चौथ व्रत कथा। पौराणिक कथा के अनुसार एक बार माँ पार्वती स्नान करने गई। स्नान घर के बाहर उन्होंने पुत्र गणेश को रखवाली का आदेश देते हुए खड़ा कर दिया और कहा कि जब तक मैं स्नान कर बाहर न आऊं, किसी को अंदर न आने देना। गणेश जी माँ की आज्ञा अनुसार द्वार पर पहरा देने लगे।
उसी समय भगवान शिव वहां आए और गणेश जी ने उन्हें दरवाजे पर ही रुकने को कहा। भगवान शिव इस बात से क्रोधित हो गए और उन्होंने भगवान गणेश जी का सर धड़ से अलग कर दिया। जब माता पार्वती बाहर आई तो गणेश जी को ऐसी अवस्था में देखकर वो रोने लगी और शिव जी से गणेश जी के प्राण वापस करने का आग्रह करने लगी। तब इस पर शिव जी ने एक हाथी का सर गणेश जी को लगा दिया। तब से भगवान गणेश गजानन के नाम से जाने जाने लगे और तभी से माघ माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को गणेश चतुर्थी का व्रत किया जाने लगा। इस व्रत के प्रभाव से महिलाओं को संतान की दीर्घायु और सुख समृद्धि का वरदान मिलता है।